Well, दोस्तों आज हम बात करेंगे खादी मतलब khaddar और cotton के बारे में क्या अंतर होता है, क्या आप इसके बारे में जानते हैं? अगर नहीं जानते तो इस वीडियो को end तक देखना। अगर इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को subscribe कर लेना, bell icon को जरूर प्रेस कर लेना। Namskar Dosto, मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं हमारा चैनल RETAIL GYAAN। दोस्तों आपको जैसे बताने वाला हूँ khaddar क्या चीज़ होती है और cotton क्या चीज़ होती है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, जो khaddar जिसको हम खादी भी बोलते हैं, खादी बेसिकली क्या होता है कि खादी जो होता है ये हैंडमेड होता है टोटली। इसमें जो जितनी भी इसकी स्पिनिंग होती है, जितनी भी जितना भी स्पन होता है इसका, ठीक है, जो भी cotton का धागा स्पन किया जाता है हैंडमेड, उसको हम khaddar बोलते हैं। तो जो khaddar होता है दोस्तों, बेसिकली जो khaddar है, khaddar काफ़ी टाइम सदियों पुराने से चला आ रहा है, इंडिया में बहुत पहले से आ रहा है। जब महात्मा गांधी जी के टाइम पे ये चीज़ स्टार्ट हुई थी और उस टाइम से लेकर और आज तक khaddar जो है सबकी एक अच्छी पहचान बनी हुई है। वो काफ़ी अच्छा रहता है, बहुत कंफर्टेबल रहता है, इसका जो फैब्रिक होता है बहुत अच्छा रहता है। तो khaddar की चीज़ें जो होती है आपको बहुत सारी जगह पे मिल जाती है। तो khaddar और अगर आप cotton में कंफ्यूज हैं तो इसमें कंफ्यूजन वाले बिल्कुल भी बात नहीं है दोस्तों। ये क्या है बेसिकली जो khaddar है, khaddar बेसिकली जैसे मैंने आपको बता दिया हैंडमेड होता है। आपने देखा होगा जो, अ, khaddar होता है बेसिकली जो चरखा होता है, चरखा जो गांधी जी वाला जो चरखा होता है, उस चरखे के बेस पे क्या होता है, cotton का जो थ्रेड होता है उसको हाथ से स्पन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसे घुमा घुमा के घुमा घुमा के उसका जो होता है यार्न तैयार किया जाता है। उसके बाद उसको वीव किया जाता है, जो होता है हैंडलूम में बनाया जाता है, ठीक है। और हैंडलूम से जो फैब्रिक तैयार किया जाता है उसको हम khaddar बोलते हैं या फिर खादी के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा khaddar के बारे में। और cotton तो आप जानते हैं, cotton जो होता है बेसिकली हमारा जो होता है एक फाइबर है, जिससे कि बहुत सारे मल्टीपल जो होते हैं हमारे, उससे बहुत सारे फैब्रिक तैयार किए जाते हैं। तो दोस्तों इसमें कंफ्यूज होने वाली कोई भी बात नहीं है, आप इस पर कंफ्यूज मत होना। जो khaddar है आप बिल्कुल ये मोटा मोटा, जैसे मैं आपको देखो, मैं आपको जो भी देता हूँ एक बेसिक जानकारी देता हूँ और मेरा काम है आपको बेसिक जानकारी देना, जिससे कि आपका जो कन्फ्यूजन होता है, कन्फ्यूजन थोड़ा सा दूर करने के लिए मैं बेसिक जानकारी देता हूँ। क्योंकि मैं आपको जो होता है टेक्सटाइल की पूरी चीज़ें नहीं बताने वाला, क्योंकि होता है उसमें पूरा साइंस आ जाता है, पूरी केमिस्ट्री आ जाती है, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको नहीं बताता हूँ, क्योंकि मैं बताता हूँ आपको बेसिक बेसिक चीज़ें जो कि आपके जो होता है आप कहीं पे भी काम करते हो तो वहाँ पे आपको इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। मैंने मोटा मोटा जैसे आपको बता दिया, जो khaddar होता है, जो खादी का कपड़ा होता है, वो हैंड स्पन होता है, ठीक है, हाथों से उसकी सारा होता है, सारा कुछ उसका हाथों से होता है। स्पन वो हाथ से किया जाता है, उसके वीविंग जो हाथों से किया जाता है, हैंडलूम पर तैयार किया जाता है, ठीक है। हाथों का जो, अ, करघा होता है, ठीक है, आपने देखा होगा जो करघा होता है उस पर ये तैयार किया जाता है। तो उससे क्या होता है, हमारा khaddar या फिर खादी कपड़ा तैयार किया जाता है। और जो cotton होता है, cotton जो होता है आपको पता ही है, cotton एक फाइबर है, ठीक है, जिससे मल्टीपल जो होते हैं हमारे बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है। और हमारे डेली बेस में आपको पता है कि जो cotton के जो चीज़ें होती हैं, cotton की चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अहम भूमिका निभाते हैं, बहुत सारा ब्रीदेबल होता है और अच्छा होता है। तो यही कारण है दोस्तों cotton और खादी में। होप आपको वीडियो समझ आ गया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो Like करना, Share करना और Comment करना मत भूलना। अगर इस चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर प्रेस कर ले। मैं मिलूंगा आपको अगली वीडियो में, तब तक दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम एंड टेक केयर।